Hello everyone, welcome to my channel. I am Neha vedwan. तो जैसे कि कल कल की क्लास में हमने वर्ड रूट पढ़े थे, ये जितने भी आपको ये वर्ड दिखाई दे रहे हैं, हमने इनकी सभी की वर्ड रूट पढ़ ली थी कल, है ना। तो आज इन्हीं वर्ड्स को आप सेंटेंस में कैसे यूज़ करोगे, ये कहाँ एडजेक्टिव की तरह यूज़ हो रहे हैं, कहाँ नाउन की तरह यूज़ कर हुए हैं, तो आज की वीडियो में हम ये सभी देखेंगे ताकि आपको सेंटेंस में भी इनका यूज़ करना बहुत अच्छे से आ जाए। क्योंकि जब हम आ, किसी भी वर्ड को सेंटेंस में यूज़ करते हैं तो वो मीनिंग हमें बहुत अच्छे से लर्न हो जाता है और हम उसको कभी भी नहीं भूलते। और दूसरा इसका बेनिफिट क्या होता है, हमारी ग्रामर भी स्ट्रॉन्ग होती है, हमें ये पता रहता है कि ये जो हमारा वर्ड है वो नाउन है या फिर एडजेक्टिव की तरह काम कर रहा है। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। देखो फर्स्ट एग्जाम्पल है हमारे सामने, पहले तो देख लेते हैं इसमें हमारा वर्ड क्या है। तो वर्ड है हमारा पेडियाट्रिक। पेडियाट्रिक यहाँ पे कैसे यूज़ हो रहा है, पेडियाट्रिक मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ पेडियाट्रिक किससे बना है। जो ये हमारा पीडा है ये हमारा किससे बना है, पेडोस से बना है। पेडोस क्या होता है, पेडोस का जो मतलब होता है वो ऑलरेडी मैं आपको बता चुकी हूँ, चाइल्ड होता है। तो यहाँ पे आइट्रिया क्या होता है, आइट्रिया मैंने आपको बताया था क्या होता है कि जब भी आप किसी मेडिकल हीलिंग की बात करते हो तो वहाँ पे आइट्रिया का यूज़ हुआ हो, हो, होता है, ठीक है। तो it was quite true that she had deserve that paediatric registrar post. अब ये जो रजिस्ट्रार पोस्ट है वो एक पोस्ट का नाम है, रजिस्ट्रार की पोस्ट। अब ये जो रजिस्ट्रार पोस्ट है ये एक क्या है, वो नाउन है, और नाउन को मॉडिफाई कौन करता है, कई बार बता चुकी हूँ, एडजेक्टिव करता है। तो यहाँ पे जो पेडियाट्रिक यूज़ हो रहा है इट मीन्स बाल चिकित्सा, बाल चिकित्सा, पेडियाट्रिक का मीन्स क्या होता है, बाल चिकित्सा, इट मीन्स बच्चों की चिकित्सा। तो यहाँ पे ये किसका काम कर रहा है, एडजेक्टिव का काम कर रहा है यहाँ पे। तो आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा यहाँ पे पेडियाट्रिक एक एडजेक्टिव है और हमने सेंटेंस में इसको अच्छे से यूज़ कर लिया है। तो कैसे यूज़ किया हमने, एक बार और देख लेते। इट वॉज क्वाइट ट्रू, ये बिल्कुल सच था, दैट शी हैड डिजर्व्ड, के उस वो डिजर्व करती थी, क्या डिजर्व करती थी, दैट पेडियाट्रिक रजिस्ट्रार पोस्ट की, जो रजिस्ट्रार की पोस्ट थी ना वो उसको डिजर्व करती थी, बाल चिकित्सा की जो पोस्ट थी ना वो उसको डिजर्व बहुत अच्छे से करती थी। तो आई थिंक आपको ये देखो सेंटेंस में भी आपको यूज़ हो गया, आपको ये भी पता चल गया यहाँ पे ये क्या किसका काम कर रही है, एडजेक्टिव, क्योंकि नाउन को मॉडिफाई कौन करता है, एडजेक्टिव करता है। तो आपको बस देखना है ये वर्ड्स अगर नाउन से पहले आ रहे हैं तो एडजेक्टिव है और नाउन के प्लेस पे आ रहे हैं तो नाउन है। तो ये तो आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। नेक्स्ट देखते हैं, she is a paediatrician. Paediatrician क्या होता है, वही पेडोस, ये हमारा किससे बना है, पेडोस जो कि चाइल्ड है। ईशियन मैंने आपको बताया था, इट्रिया हमारी हो गई क्या, मेडिकल हीलिंग मतलब जो मेडिकल से ट्रीटमेंट होता है है ना। और ये ईशियन क्या होता है, जो जैसे कि मैंने आपको कल की वीडियो में बताया था, एक्सपर्ट होता है। तो यहाँ पे एक्सपर्ट कौन होता है? एक्सपर्ट कोई पर्सन होता है, है ना। और पर्सन कौन होता है? नाउन होता है। तो आपको अच्छे से समझ, देखो अब यहाँ पे देखो शी हमारा क्या है? प्रोनाउन है। और प्रोनाउन किसके प्लेस पे यूज होता है? नाउन के प्लेस पे। यहाँ पे लड़की की बात हो रही है, ठीक है। तो प्रोनाउन लड़की के लिए हमने शी लगा दिया। शी के बाद हमारी क्या आ रही है? वर्ब इज. अब उसके बाद क्या आता है? ऑब्जेक्ट आता है। और ऑब्जेक्ट के प्लेस पे या तो नाउन होता है या फिर प्रोनाउन होता है। अब यहाँ पे पेडियाट्रिशियन, यहाँ पे एक विशेषज्ञ की बात हो रही है, तो वो कोई विशेषज्ञ नाउन ही तो है, है ना। तो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा यहाँ पे जो पेडियाट्रिशियन है किसकी तरह यूज हो रहा है? नाउन की तरह यूज हो रहा है। तो वो क्या है? बाल, जो बाल चिकित्सा विशेषज्ञ, बाल चिकित्सा मतलब बाल, जो बच्चों की जो चिकित्सा करने में वो क्या है? एक्सपर्ट है। तो यहाँ पे आपको समझ में आ गया यहाँ पे ये किसकी तरह यूज हो रहा है? पेडियाट्रिशियन, शियन, है ना। तो ईशियन क्या होता है? एक्सपर्ट होता है। यहाँ पे ये क्या बना, बन गया हमारा? नाउन बन गया। तो आपको देखो सेंटेंस यूज करने बहुत अच्छे से आ जाएंगे, वर्ड का वर्ड याद हो जाएगा आपको, एडजेक्टिव नाउन के बारे में भी अच्छे से पता हो जाएगा, है ना। नेक्स्ट देखते हैं द पेडागोग कैप्ट, देखो the pedagogue kept the child safe. Pedagogue मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ। एगो क्या होता है मैंने कल की वीडियो में बताया था। अगर आपने वो वीडियो मिस कर दिया तो प्लीज़ पहले आप वो वीडियो ज़रूर देखिएगा, क्योंकि उसमें सारे वर्ड रूट बहुत अच्छे से क्लियर किए हुए हैं। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहाँ से चेकआउट कर लेना, ठीक है। तो देखो the pedagogue kept the child safe. Pedagogue क्या हो, यहाँ पे देखो पैडा, पैडोज से बना है, जो कि किसका मीन्स क्या होता है? चाइल्ड, है ना। एगो क्या होता है? लीडर, तो बच्चों का लीडर। अब यहाँ पे देखो the pedagogue kept the child safe, उन्होंने बच्चों को कैसे रखा? सेफ रखा। टोट, टोट मीन्स पढ़ाया, टीच की सेकंड फॉर्म क्या होती है? टोट, ठीक है। क्या पढ़ाया? सेल्फ डिसिप्लिन, के भाई डिसिप्लिन में रहना, अपने आप कैसे डिसिप्लिन में रहोगे, एंड पब्लिक बिहेवियर, और पब्लिक में कैसे बिहेवियर, क्योंकि एक टीचर यही नहीं कि सिर्फ सिर्फ और सिर्फ स्टडी के लिए बोलता है कि बस तुम्हें स्टडी करनी, नहीं, एक टीचर का जो कर्तव्य होता है वो क्या होता है? बच्चों को हर तरह की चीज़ें को सिखाना, उनको सिखाना कि भाई सेल्फ डिसिप्लिन में कैसे रहते हैं, पब्लिक में हमें कैसे बिहेव करना है। तो एक तरह से मैनर्स भी जो हमें सिखाते हैं ना वो टीचर सिखाते हैं, है ना। तो पैडागोग क्या हो गई, द पैडागोग. अब यहाँ पे देखो कैप्ट क्या है, हमारी वर्ब है, और वर्ब से पहले क्या आता है, या तो नाउन आता है या फिर प्रोनाउन आता है। तो यहाँ पे जो पैडागोग है वो किसके किसके प्लेस पे यूज हो रहा है, नाउन के प्लेस पे यूज हो रहा है। तो the pedagogue kept the child safe, taught self discipline and public behaviour. तो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पे पैडागोग क्या है, टीचर। नेक्स्ट देखते हैं, ही डिसमाउंटेड डिसमाउंटेड होता है डिसमाउंट का मतलब होता है उतारना। अब यहाँ पे डिसमाउंट की सेकंड फॉर्म है डिसमाउंटेड तो उसने उतारा, क्या उतारा? द स्टैचू अब यहाँ पे स्टैचू कौन है भाई? स्टैचू तो ऑब्जेक्ट के प्लेस पे आ रहा है। इट मीन्स यहाँ पे स्टैचू क्या है? नाउन है। ठीक है? तो यहाँ पे स्टैचू को उतार लिया, मूर्ति को उतार लिया। अब यहाँ पे देखो कहाँ से उतारा? फ्रॉम इट्स पिडेस्टल अब यहाँ पे देखो इट्स हमारा क्या है? इट इट्स हमारा इट का पजेसिव एडजेक्टिव है। पजेसिव केस है और ये पजेसिव एडजेक्टिव है क्यों? क्योंकि पिडेस्टल क्या है? नाउन। क्योंकि यहाँ पे बात पिडेस्टल की हो रही है। पिडेस्टल मैंने बताया था पैडिस से बना है जो कि फूड से रिलेटेड होता है। अब यहाँ पे जो पिडेस्टल है किसकी तरह यूज हो रहा है कि जिसपे वो एक तरह से आधार, पिडेस्टल मीन्स आधार, इट मीन्स जिसपे हमारे पैर टिके हों, आधार बन जाए। अब ये जो स्टैचू है ये इस पे टिका हुआ था, पिडेस्टल पे टिका हुआ था, इसका जो आधार था वो स्टैचू का वो पिडेस्टल था। तो आई थिंक आपको समझ में आ गया। यहाँ पे ये नाउन है और ये इट्स हमारा किसके लिए उस पे यूज हो रहा है? पजेसिव एडजेक्टिव, क्योंकि एडजेक्टिव को क्या चाहिए? नाउन। और यहाँ पे पजेसिव क्यों है? क्योंकि स्टैचू का अधिकार है इस पिडेस्टल पे, क्योंकि इसका स्टैचू पिडेस्टल पे ही खड़ा होता है। तो आपको अच्छे से समझ में आ गया। तो he dismounted the statue from its pedestal, उसने पिडेस्टल से वो स्टैचू उतार लिया। तो इट्स आपको समझ में आ गया क्योंकि मैं आपको प्रोनाउन बहुत अच्छे से पढ़ा चुकी हूँ, है ना। तो ये यहाँ पे पजेसिव एडजेक्टिव का काम कर रहा है क्योंकि उसके जस्ट बाद क्या आया हुआ है? नाउन। पजेसिव एडजेक्टिव के बाद क्या आता है? नाउन। जैसे कि माई होम, होम क्या है? नाउन। और माई, माई क्या है हमारा? पजेसिव एडजेक्टिव। आई का पजेसिव एडजेक्टिव, पजेसिव केस, और माइन क्या है? पजेसिव प्रोनाउन। तो आई थिंक आपको ये मैं ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ। तो ही डिसमाउंटेड द स्टैचू, उसने स्टैचू को उतार लिया। स्टैचू हमारा नाउन है और कहाँ से उतार लिया? उसके पिडेस्टल से, उसके आधार से, जो उसका आधार था वहाँ से उसने उसको उतार लिया। तो आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। तो पिडेस्टल आपको समझ में आ गया ना। पिडेस्टल मीन्स क्या होता है? आधार है। किसका आधार है? उस स्टैचू का आधार है, और उसी पे से उसने उससे उस पे से उसको उतार लिया। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। She put her foot down on the accelerator pedal. Accelerator pedal तो आप देखते होंगे, मेट्रो में जाते हो तो वहाँ पे भी आपको यही देखते हो। तो वो पैडल अब आपको समझ में आ गया ना, पैडल कहाँ पे, पैर ही तो रखते हैं ना हम उस एक्सीलरेटर पे, तो पैर से रिलेटेड है पैडल, तो बिल्कुल समझ में आ गया होगा, है ना। तो अब नेक्स्ट देखते हैं, only a demagogue could persuade so many people to rebel against authority. अब देखो डेमागोग, जैसे कि मैंने कल आपको बताया था, डेमो क्या होता है? पीपल, है ना, और एगोग क्या होता है? लीडर, तो लोगों का नेता। अब लोगों का नेता कौन होता है? जैसे कि वो, वो एक तरह से बहुत सारी, बहुत सारे पब्लिक को क्या करता है, वो उन्हें परसुएट करता है, उन्हें समझाता है, उन्हें अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है कि वो उसकी बात को सुने, एक तरह से वो उनका लीडर बन जाता है, है ना। जैसे कि अभी अब आपने देखा होगा जो किसान आंदोलन चल रहा था, है ना, तो आई थिंक अब भी चला, चल ही रहा है, तो उसमें भी जो किसानों को जो कर, जो भड़का रहा था या फिर कह सकते हो उनका साथ दे रहा था, वो कोई तो एक नेता होगा ना, तो आप उसे डेमागो डेमागोग कह सकते हो, क्योंकि वो उन एक तरह से उनका नेता बन चुका था। अब वो आ, कैसे कर रहा था ये तो देखो, एक तरह से वो उनको परसुएट कर रहा था। किसको कर रहा था? सो मैनी पीपल, बहुत सारे लोगों को टू रिबेल, रिबेल करने के लिए। एक तरह से वो कानून का विरोधी तो कर रहे थे ना, है ना, कानून का विरोध कि भाई ये कानून नहीं होना चाहिए किसानों के प्रति। तो यहाँ पे अगेंस्ट अथॉरिटी, एक तरह से अथॉरिटी को ही तो, को ही तो सत्ता को ही तो वो एक तरह से आ, मतलब आ, बोलना चाहते थे कि भाई ये जो कानून है वो हटना चाहिए, है ना। तो ओनली अ डेमागोग, अब यहाँ पे उनका जो किसानों का एक नेता होगा, जिस और जिस नेता ने सब क्या कर रखा था, पूरे जो सो मैनी पीपल को क्या कर रखा था, अपने उन्हें बहुत अच्छे से समझा रखा था कि भाई कैसे करना है, क्या करना है, कहाँ पे जाना है। तो आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा, ओनली अ डेमागोग ही ये काम कर सकते हैं, could persuade so many people to rebel against authority. तो यहाँ पे जो डेमागोग है किसकी तरह काम कर रहा है, नाउन की तरह काम कर रहा है, क्योंकि इसके जस्ट बाद क्या आ रही है, वर्ब आ रही है हमारी, ठीक है। तो ये नाउन की तरह काम कर रहा है, तो आपको ये डेमागोग समझ में आ गया होगा। अब कहाँ पे कैसे यूज़ करने हैं ये वर्ड्स, तो आपने वर्ड्स याद कर लिए, इनकी वर्ड्स रूट याद हो गई आपको। तो अब आपको बिल्कुल भी परेशान होने की, क्योंकि हम ग्रामर वर्ड वर्ड रूट करेंगे, चाहे वो कुछ भी अगर हम करेंगे वो ग्रामर को ले साथ में लेके करेंगे, ताकि आपकी ग्रामर भी स्ट्रॉन्ग हो और आपकी वोकैब भी स्ट्रॉन्ग बनती जाए, क्योंकि वोकैब के बिना भी ग्रामर अधूरी है, क्योंकि हमें वर्ड्स भी तो लर्न होने चाहिए ना, ठीक है। तो ओके, आगे बढ़ते हैं। तो आपके सामने ये कुछ वर्ड्स हैं जो कि मैं आपको ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ। फर्स्ट जो मैंने वर्ड रूट का फर्स्ट पार्ट डाला था उसमें भी मैं आपको करा चुकी हूँ, वर्ड रूट पार्ट सेकंड में भी मैं आपको करा चुकी हूँ। ये तो ये आज आपका ये आपको करके देखने हैं कि आप देखो, जैसे फर्स्ट है हमारा गायन, ये मैंने गायना मैंने फर्स्ट जो वर्ड रूट फर्स्ट पार्ट है उसमें मैंने कराया था। अगर वो वीडियो नहीं देखी है तो वो भी देखना, क्योंकि वर्ड रूट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपकी वोकैब को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए। और आपको एक तरह से जब वर्ड रूट करोगे तो आपको इंटरेस्टिंग वे में आप वोकैब को बहुत अच्छे से लर्न करोगे, है ना। तो ये मैं पैट्रियटिक्स, पैडा पेडागोजी और ये डेमागो डेमागोगरी, ये सारे वर्ड्स रूट मैं ऑलरेडी करा चुकी हूँ, पार्ट फर्स्ट पार्ट सेकंड, ठीक है, आप दोनों ही देख लेना। अब यहाँ पे इनसे रिलेटेड कुछ, अब ये क्या करने हैं आपको देखने हैं कि ये एक तरह से आपको मैच करने हैं। फर्स्ट का आपको किसकी सेंस में बैठ रहा है, सेकंड आपको कौन सा है, थर्ड आपका कौन सा है, फोर्थ आपका कौन सा है। तो एक तरह से ये आपको खुद से करके देखना है। ये आपको मैंने आ, इनके जो प्लेस है वो इधर उधर किए हुए हैं, वो आपको मैच करने हैं कि जैसे कि गायना गायना इकोलॉजी का क्या होगा, इनमें से कौन सा ऑप्शन इसके लिए फिट बैठ रहा है वो आपको देखना है। सेकंड का देखना है कि इसके लिए आपको, जैसे कि मैं आपको पैडियाट्रिक्स अभी भी थोड़ी देर पहले ही मैंने कर, किया कराया था ये, तो ये आपको अच्छे से समझ में आएगा। पैडियाट्रिक्स ये चाइल्ड से रिलेटेड है, तो देखो इन इन सभी सेंटेंस में से चाइल्ड से रिलेटेड कौन सा सेंटेंस है। पैडागोजी मैं ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, डेमोगोगरी, तो ये सारे वर्ड्स आपको देखने हैं। ये मैं वर्ड रूट में ऑलरेडी करा चुकी हूँ, ये आपका होमवर्क है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो।
और आप स्क्रीनशॉट लेके आपको खुद ही आपको ये करना है। ओके बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए एंड अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना मत भूलिएगा। ओके बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।